Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आर्मी में बीएससी नर्सिंग के लिए 220 सीट्स रिजर्व हैं। जिस प्रकार से mbbs होता है एएफएमसी से, वैसे ही एएफएम के जरिए, एएफएमएस के जरिए आर्मी में बीएससी नर्सिंग करवाया जाता है 220 सीट्स पर। इसमें एएफएमसी पुणे भी शामिल है और भी जो आर्मड फोर्सेज के medical कॉलेजेज हैं, नर्सिंग कॉलेजेज हैं, उनमें ये सुविधा है नर्सिंग course के लिए। तो इसमें ये course सिर्फ फीमेल कैंडिडेट के लिए है और आर्मी द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। आर्मी ने इसके बारे में नोटिफिकेशन जारी कर दिया है 2024-25 admission के लिए। वो नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी दूंगा मैं आपको और ये जानकारी दूंगा कि आपको अप्लाई कैसे करना है और इसमें क्या-क्या कंडीशंस हैं, क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर है। तो ये वीडियो सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ही है, ये वैकेंसी सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ही है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप NEET 2024 में admission लेना चाहते हैं, उसकी Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो इसके regarding मैंने बुक लिख रखी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक का लिंक मिल जाएगा या फिर इनको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इनमें जो MCC द्वारा Counselling करवाई जाती है, all india quota, AIIMS, JIPMER वगैरह की, Deemed University की, सभी के बारे में जानकारी अवेलेबल है। state quota की बुक में ऑल स्टेट के बारे में जानकारी अवेलेबल है और ayush और वेटनरी की all india quota के लिए जानकारी अवेलेबल है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अब मैं बात करता हूं इस नोटिस के बारे में जो इंडियन आर्मी ने बीएससी नर्सिंग course के लिए दिया है। ये मैं आपको बता दूं कि ये नीट स्कोर पर admission होता है। इसके अलावा आर्मी द्वारा एक टेस्ट और लिया जाता है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा आगे। तो इसको एमएनएस बोलते हैं, यानी मिलिट्री नर्सिंग सर्विस कहा जाता है इसमें। तो एमएनएस 24 के लिए आर्मी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो सबसे पहले इसकी वेबसाइट indianarmy.nic.in पर जैसे ही हम विजिट करेंगे, जैसे ही विजिट करेंगे तो यहां पर आपको व्हाट्स नाउ पर ऑप्शन मिलेगा बीएससी नर्सिंग कोर्सेज 2024-25 के लिए। इसमें इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का नोटिफिकेशन आपके सामने अपीयर हो जाएगा। नोटिस में जो लिखा हुआ है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूं। एक बार इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे ही डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड फाइल पर क्लिक करेंगे और ये नोटिफिकेशन हमारे पास डाउनलोड हो जाएगा।
अब इसमें जो इसके application form हैं, वो application form स्टार्ट होंगे जब नीट का Result आ जाएगा और वो application form available होंगे www.joinindianarmy.nic.in। ये इसका नोटिफिकेशन है जो एडवांस में आर्मी ने दे रखा है। तो जैसे ही नीट का Result आ जाएगा, NEET 24 का Result आ जाएगा, आपको join Indian army dot nic dot in की वेबसाइट पर विजिट करते रहना है और वहां से फॉर्म अप्लाई करना है। वहां पर आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसमें यही लिखा है नोटिफिकेशन में कि ये जो application form है ये सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है जिन्होंने NEET 24 क्वालिफाई किया है, जो एनटीए द्वारा कंडक्ट करवाया गया था। और ये course 4 इयर्स का बीएससी नर्सिंग course है जो 2024 से स्टार्ट होगा। जो एएफएमएस हैं उनमें ये course करवाया जाएगा और जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे, सिलेक्शन का जो प्रोसीजर रहेगा वो फाइनल मेरिट के अकॉर्डिंग, कैंडिडेट की चॉइस के अकॉर्डिंग रहेगा। यानी कि जो कैंडिडेट फर्स्ट मेरिट में आएगा उसकी क्या चॉइस रहेगी, पहले उसको अलॉट की जाएगी, फिर second कैंडिडेट वाले चॉइस अलॉट की जाएगी। इस प्रकार से मेरिट के अकॉर्डिंग, चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें सिलेक्शन दिया जाएगा। और जो सिलेक्शन का प्रोसीजर रहेगा, एक तो NEET 24 के स्कोर पर होगा और एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, इंटेलिजेंस जनरल इंग्लिश का, जनरल इंटेलिजेंस और जनरल इंग्लिश का पेपर होगा। इसमें साइकोलॉजिकल असेसमेंट और इंटरव्यू होगा और फिर medical होगा इसमें। उसी के बेस पर आपको admission मिलेगा इन नर्सिंग कॉलेजेस में। अब इसमें मैंडेटरी क्या है बीएससी नर्सिंग एएफएमएस के लिए, तो इसमें NEET 24 क्वालिफाई होना चाहिए इसमें। और फिर इसके बाद जैसे ही Result आ जाएगा, www.joinindianarmy.nic.in पर रजिस्टर होना चाहिए। जो मैंने बताया Result आते ही आपको registration करना है। इसके बाद में ये जो टेस्ट वगैरह होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट वगैरह होगा, ये प्रोसेस होगा, ये बेस हॉस्पिटल दिल्ली कैंट में होगा। वहां पर अटेंड होना है कैंडिडेट को, जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे जो मेरिट में आएंगे। इसमें एलिजिबिलिटी क्या है? एलिजिबिलिटी यही है कि इसमें फीमेल कैंडिडेट होने चाहिए, इसमें वो अनमेरिड होनी चाहिए, डाइवर्स्ड भी हो सकते हैं और इसमें विडो भी हो सकते हैं। इसके बाद में इंडियन सिटीजन होना चाहिए। इसमें डेट ऑफ बर्थ की भी कंडीशन है, यानी फर्स्ट अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से 30 सितंबर 2007 के बीच में जन्म होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ इनके बीच में होना चाहिए। ये दोनों डेट शामिल हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में ten plus two biology subject से होना चाहिए, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जिसमें बॉटनी, जूलॉजी भी शामिल है, और English subject 50% aggregate. 50% aggregate का मतलब इन चारों सब्जेक्ट्स में टोटल मार्क्स 50% होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक सब्जेक्ट, हर एक सब्जेक्ट वाइज 50% हो, ऐसा कुछ नहीं है। इनका टोटल 50% होना चाहिए। यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश में आपका जो सब्जेक्ट आ रहा है जो स्कोर आ रहा है वो 50 परसेंट होना चाहिए इन सबका टोटल चारों का जोड़ करके। इसके बाद इसमें फ़िज़िकल स्टैंडर्ड की भी रिक्वायरमेंट है, यानी कि जो फीमेल कैंडिडेट है, उनकी जो हाइट है 152 सेंटीमीटर होनी चाहिए। जो हिल एरिया और नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट्स हैं, उनकी 147 हाइट होना ज़रूरी है इसमें। S C S T candidates का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, अगर कोई S C S T candidates हैं या एनसीसी से भी हैं तो सी सर्टिफिकेट की या रिक्वायरमेंट है। अदरवाइज़ ये ज़रूरी नहीं है कि यहाँ एनसीसी वालों का ही सिलेक्शन होगा। अगर किसी के पास में सर्टिफिकेट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें, अगर है तो सी सर्टिफिकेट इसमें आप अपलोड करना है आपको ऑनलाइन application form फिल करते समय। अब इसमें जैसे कि आपने अप्लाई किया, apply join Indian army dot nic dot in की वेबसाइट पर अप्लाई करेंगे और इसके जितने सारे कैंडिडेट्स अप्लाई होंगे उसका 10 के मल्टीप्लाई में ये लेते हैं। जैसे 220 सीट्स हैं तो हो सकता है 2200 के आसपास ये शॉर्ट लिस्टेड करें कैंडिडेट को। तो ये जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट है इनका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। उसका प्रोसेस ये होगा कि जो ये शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे, ये जो वेबसाइट है ज्वाइन इंडियन आर्मी की, उस पर डिस्प्ले होगी उनकी लिस्ट। और अगर आपका लिस्ट में नाम है तो डेट दी जाएगी, उस डेट पर आपको बेस हॉस्पिटल दिल्ली कैंट पहुँचना है और वहाँ पर आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना है, एक तो साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट देना है इसमें और एक इंटरव्यू और medical Exam, ये आपका टेस्ट वहाँ होगा। एडमिट कार्ड आपको इसी वेबसाइट से डाउनलोड करना है, ज्वाइन ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट से। वहाँ आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी होगा और उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद में फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। किस बेस पर निकाली जाएगी? नीट स्कोर पर जो टेस्ट होगा आपका उसके अकॉर्डिंग, और फिर जो साइकोलॉजिकल टेस्ट होगा उसके अकॉर्डिंग और इंटरव्यू के अकॉर्डिंग। उसमें फिर medical में जो फिट होंगे उन बच्चों को एक फाइनल लिस्ट निकाली जाएगी। इसमें जो टेस्ट होगा जनरल इंटेलिजेंस का और जनरल इंग्लिश का, वो जो टेस्ट होगा उसमें 40 एमसीक्यूज आएँगे और 40 एमसीक्यूज में हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा, यानी कि टोटल जो मार्क्स होंगे उसमें 80 मार्क्स होंगे। यहाँ mbbs का अगर आपने देखा होगा मेरा वीडियो तो उसमें भी 80 मार्क्स का टेस्ट ही होता है, उसमें टोटल टेस्ट होता है 80 मार्क्स का टेस्ट होता है और फिर 720 में 80 जोड़ के फिर फोर से डिवाइड करके इस प्रकार से इसमें मेरिट निकाली जाती है। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है 0.5, यानी पाँच क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक क्वेश्चन के मार्क्स कट जाते हैं उसमें, 0.5 उसमें नेगेटिव मार्किंग है इसमें। तो इसमें जो टाइमिंग है वो 30 मिनट्स का टाइमिंग है इसमें। जो साइकोलॉजिकल असेसमेंट और इंटरव्यू होता है, जो शॉर्टेड लिस्टेड कैंडिडेट हैं, उनका एक बोर्ड द्वारा इंटरव्यू लिया जाएगा और base hospital New Delhi cantt में ही लिया जाएगा वो। और जो उसमें क्वेश्चन होंगे वो एक तो ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड के होंगे, जनरल नॉलेज का होगा, करंट अफेयर्स का भी टेस्ट होगा इसमें, और हॉबीज क्या है, इंटरेस्ट क्या है, और कुछ इसमें आर्मी के बारे में भी हो सकता है कुछ पूछा जाए, तो इसके बारे में आपको पूरी पहले से तैयारी करके जाना है इसमें। इसके बाद medical Exam होगा और medical Exam होने के बाद में medical Exam होने के बाद में फाइनल लिस्ट जारी की जाएगी। जिन कैंडिडेट्स को medical अनफिट किया जाता है वो अपील भी कर सकते हैं फोर्टी रुपीज पे करके। यहाँ फाइनल सिलेक्शन का जो मैंने आपको बताई दिया है, ये जो नीट का स्कोर है उसके अकॉर्डिंग होगा, और फिर उसके बाद में जो टेस्ट होगा वहाँ 80 मार्क्स का उसके अकॉर्डिंग होगा, और जो साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा उसके अकॉर्डिंग होगा, और फिर medical फिट होगा कैंडिडेट, उसी की फिर फाइनल लिस्ट निकाली जाएगी और उस फाइनल लिस्ट के अकॉर्डिंग इसमें सिलेक्शन दिया जाएगा। अब जो सीटें हैं इसमें वो 220 सीट्स हैं। पुणे के अंदर एएफएमसी पुणे के अंदर 40 सीट्स हैं। College of nursing CH Calcutta में 30 सीट्स हैं, मुंबई में 40 सीट्स हैं, न्यू दिल्ली में 30 सीट्स हैं, लखनऊ में 40 सीट्स हैं और बेंगलोर में 40 सीट्स हैं। तो 220 सीट्स हैं इसमें। अब कॉलेज में admission का जो प्रोसीजर है वो मैंने आपको बताई दिया है, और इसके बाद में आ, medical सर्विस भी प्रोवाइड की जाती है course के बाद में। वो एमएनएस ऑफिसर course के दौरान जो होता है वो एमएनए, एमएनएस यानी मिलिट्री नर्सिंग सर्विस कहा जाता है इसको। इसमें ट्रेनिंग के दौरान जो प्रोवाइड किया जाता है free ration, free accommodation, free uniform allowance और मंथली स्टाइफंड भी मिलता है इसमें। रूल से समय समय के अनुसार इसमें बदली होते रहते हैं इसमें। जैसे ही आप course कर लेंगे तो आपको वहां सर्विस भी ऑफर की जाती है। अब अगर आप course से विड्रॉल करते हैं तो इसका एक बॉन्ड है, वो बॉन्ड आपको पे करना होगा। अगर आप सात दिन के बाद, admission के सात दिन के बाद अगर आप कॉलेज छोड़ते हैं तो आपको ये बॉन्ड पे करना पड़ेगा। अगर आपको सर्विस ऑफर की जाती है, सर्विस नहीं करना चाहते हैं तो भी आपको ये बॉन्ड पे करना पड़ेगा। अब इसके लिए अप्लाई कैसे करेंगे हम? तो अप्लाई करने के लिए सिंपली सी इस ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर जाना है, इसकी वेबसाइट पर जाना है। इस प्रकार का आपको वेबसाइट पर इंटरफेस मिलेगा। इसमें आपने यहाँ पर ये कैप्चा डालना है, मैं कैप्चा डाल देता हूँ और इंटर वेबसाइट पर क्लिक करना है आपको। जैसे ही वेबसाइट पर आप क्लिक करेंगे ये join Indian army dot nic dot in की वेबसाइट आ जाएगी। यहाँ पर आपको ऑफिसर सिलेक्शन में या फिर जेसीओआर सिलेक्शन में नीचे अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा और नर्सिंग लिखा होगा यहाँ पर, एमएनएस सर्विसेज या बीएससी नर्सिंग जो भी लिखा होगा उसके सामने आपको अप्लाई करना है। अप्लाई ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर ही होगा।
तो ये इस प्रकार से आप वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। उसमें अप्लाई करने के बाद अगर आपने सबमिट नहीं किया है तो एडिट का ऑप्शन भी मिलेगा। आप एक अच्छी तरह से पार्टिकुलर्स पूरे चेक करके फिर सबमिट करें। अगर कोई मिस्टेक है तो एडिट का ऑप्शन यूज़ करके उसको सही करके फिर सबमिट करें। इसमें एस सी एस टी के लिए कोई किसी प्रकार की fees नहीं है, बाकी के लिए टू हंड्रेड रुपीज fees है ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए। और आपको S C S T candidate अगर हैं तो डॉक्यूमेंट्स प्रूफ भी अपलोड करना पड़ेगा इसमें कि आप S C S T candidate हैं तो आपकी fees नहीं लगेगी। जब आप अप्लाई कर देंगे तो इसमें आपको डी यू नंबर जनरेट होंगे, वो आपको D U number future reference के लिए संभाल के रखने हैं। इसके बाद कंफर्मेशन पेज जनरेट होगा, कंफर्मेशन पेज को डाउनलोड करना है आपने, वो भी फ्यूचर के लिए आपको काम देगा। बाकी जो भी इंफॉर्मेशन है ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर आपको रेगुलर विजिट करना है, वहाँ पर ही ये आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। मेरिट लिस्ट वहाँ मिलेगी आपको। इसके बाद में जो मेरिट लिस्ट के बाद में आपका कब वहाँ बुला रहे हैं, एडमिट कार्ड भी वहाँ से डाउनलोड होगा, कब स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर ही मिलेगी। ये कॉरेस्पॉन्डेंस के लिए एड्रेस दे रखे हैं, इन पर आप कॉरेस्पॉन्डेंस कर सकते हैं, लेकिन कॉरेस्पॉन्डेंस वही कैंडिडेट कर सकते हैं जिन्होंने ऑनलाइन अप्लाई किया है। और उसके अंदर आप अपना नाम लिखना है, रेफरेंस नंबर देना है, डीयू नंबर लिखना है, रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और फोन नंबर लिखना है जो आपने application form अप्लाई करते समय दिया है। तो ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन है जो आर्मी की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा और ये आर्मी ने डाल दिया है ये नोटिफिकेशन। जैसे ही नीट का Result आ जाता है आपको इंडियन आर्मी की, ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर अप्लाई करना है। एक बार मैं आपको फिर से समराइज करवा देता हूँ। देखो, जो इंडियन आर्मी होता है उसमें बीएससी नर्सिंग की फीमेल कैंडिडेट के लिए सीटें होती हैं, 220 seat हैं, उन पर बीएससी नर्सिंग आर्मी द्वारा करवाया जाता है। चार साल का बीएससी नर्सिंग होता है। बीएससी नर्सिंग के दौरान किसी भी कैंडिडेट को कुछ पे नहीं करना पड़ेगा, बल्कि उनको स्टाइफंड भी मिलता है, फ्री राशन मिलता है, फ्री रहने के लिए अकोमोडेशन मिलता है और स्टाइफंड भी साथ साथ मिलता है course के दौरान। उसके बाद में आर्मी द्वारा बीएससी नर्सिंग के लिए जो एमएनएस होता है उसके लिए सर्विस भी ऑफर की जाती है इसमें, यानी कि आप वहाँ सर्विस कर सकते हैं, आर्मी में आपको सर्विस दी जाएगी एज ए ऑफिसर। तो इसके बाद आपने इसमें अप्लाई कैसे करना है, तो जैसे ही नीट का Result आ जाएगा, ये नीट के स्कोर पर भी इसमें सिलेक्शन होता है, नीट का Result आ जाएगा तो ज्वाइन इंडियन आर्मी पर आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद में वहाँ शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा कैंडिडेट्स को। शॉर्ट लिस्ट में अगर आपका नाम आता है तो वहाँ डेट दी जाएगी, उस डेट को आपको बेस हॉस्पिटल दिल्ली कैंट जाना है और वहाँ पर आपको टेस्ट देना है, कंप्यूटराइज्ड टेस्ट होगा उसमें, फिर एक साइकोलॉजी टेस्ट होगा और एक इंटरव्यू होगा। जो टेस्ट होगा कंप्यूटराइज्ड टेस्ट होगा वो 40 एमसीक्यूज होंगे, पर क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा, 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा ये। और इन सब के, इन चारों के अकॉर्डिंग ही एक फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी जो बच्चा medical में पास होगा। और फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार होने के बाद आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग, अपने मार्क्स रैंक के अकॉर्डिंग कॉलेज चूज कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको कॉलेज मिले। मैं बोलता हूं ये फीमेल कैंडिडेट के लिए एक अच्छी सर्विस है। जिन बेटियों के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं वो इसमें चांस जरूर लें और सर्विस का मौका मिलेगा आपको आर्मी में सर्विस करने का। आपको लाइफ में एक अलग ही फील महसूस होगा, एक अलग ही गर्व महसूस होगा कि मैं भारतीय सेना में नौकरी कर रही हूं। ये जानकारी थी इसके बारे में। बाकी जैसे ही अपडेट्स मिलेगी हम आपको देते रहेंगे। ये आप इसको जरूर चेक करते रहना। हो सकता है हम उस समय Result आने के बाद Counselling में बिजी हो जाएं और इसकी डेट आपको नहीं बता पाएं, तो आप इसको रेगुलर Result आ जाने के बाद ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर रेगुलर चेक करते रहना है। ये आपके लिए अच्छा मौका है। मैं ईश्वर से कामना करता हूं कि आपका इसमें सिलेक्शन हो जाए। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद।